नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों, शायद आप लोगों को ये बात नहीं पता होगी कि आज से पहले इंडियन आर्मी में ओनली ट्रेड्समैन की भर्ती कभी नहीं निकली है। ट्रेड्समैन की भर्ती सोल्जर, जीडी, क्लर्क और टेक्निकल के साथ में ही निकलती होगी। लेकिन दोस्तों, इंडियन आर्मी के इतिहास में ये पहली बार हुआ है दोस्तों कि ट्रेड्समैन की भर्ती अलग से निकाली जा रही है। इसका एक सिंपल सा कारण ये है दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इस बार जो ट्रेड्समैन की भर्ती है वो बहुत बड़ी संख्या में होने वाली है और बहुत सारे मतलब लाखों युवाओं को इसमें भर्ती होना है। तो आपके लिए ये वीडियो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है अगर आप इंडियन आर्मी में भर्ती होना चाहते हैं। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और अपने इस फौजी भाई के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी को मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि मैं इंडियन एयरफोर्स में जॉब करता हूं और आपके लिए बेस्ट क्वालिटी की वीडियोस प्रोवाइड कराता हूं, जो कि बिल्कुल ओरिजिनल वीडियोस होती हैं। इनमें किसी भी प्रकार का फेक न्यूज़ में लेकर आपके सामने नहीं आता हूं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आएगी और आपका जो रिस्पॉन्स था वो पिछली वीडियो में भी बहुत अच्छा आया है। उसमें दोस्तों आपका बहुत सारे कमेंट्स आए हैं, बहुत सारे लाइक्स आए हैं और व्यूज़ की तो उसमें भरमार आई हुई है। क्योंकि दोस्तों उसका एक मेन कारण ये भी है कि आप सभी को मुझ पर विश्वास है कि ये जो मेरा फौजी भाई है ये कभी भी गलत वीडियो हमारे लिए प्रोवाइड नहीं कराता है। तो आपसे हाथ जोड़ के ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को अपनी फेसबुक वॉल पे एक एक बार शेयर जरूर करें, क्योंकि दोस्तों ये जो भर्ती है इंडियन आर्मी के इतिहास में पहली बार ऐसी भर्ती निकली है जो ओनली ट्रेड्समैन के लिए है। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा लंबी वीडियो ना करते हुए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। और यहाँ पर हम आपके लिए दिखा सकते हैं दोस्तों, आप खुद भी देख सकते हैं यहाँ पे इस समय हम हैं इंडियन आर्मी की Official Website पर और यहाँ पर दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं आज इस भर्ती के बारे में। तो इसकी जो नोटिफिकेशन है उसको हम डाउनलोड कर लेते हैं और डाउनलोड करने के बारे में बाद में इस भर्ती के बारे में हम आपको पूरी की पूरी जानकारी डिटेल में देने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों कौन-कौन से पदों पर यह भर्ती निकली है पूरी जानकारी हम आपको बताएंगे। बस आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप हमारी इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहें, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि मैंने कल भी एक वीडियो डाली थी, उसमें भी मैंने यही बताया था कि ओनली ट्रेड्समैन की भर्ती आज तक इंडियन आर्मी में नहीं निकली है। ट्रेड्समैन की भर्ती जरूर निकलती है लेकिन वो किसी ना किसी ट्रेड के साथ में निकलती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये पहली बार है दोस्तों जो ओनली ट्रेड्समैन की भर्ती निकली हुई है। तो सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ पास की जो भर्ती है और 8th पास की भर्ती, सबसे पहले तो आपको ये जानना जरूरी है कि टेंथ पास और 8th पास की भर्ती अलग-अलग ट्रेड्समैन की क्यों निकलती है। तो इसका कारण दोस्तों ये है कि इसमें ट्रेड्समैन में कई सारी ट्रेड्स होती हैं। जैसे कि दोस्तों जो 8th पास ट्रेड्समैन की भर्ती निकलती है, इसका मतलब ये है कि जो कैंडिडेट्स 8 पास मतलब टेंथ पास हैं और वो ट्रेड्समैन की भर्ती देख रहे हैं, वो कौन-कौन सी ट्रेड में जा सकते हैं।
उनके लिए है दोस्तों chef community, dresser, steward, washerman, tailor, support staff और इक्विपमेंट रिपेयर। ठीक है, पहले इसका नाम होता था दोस्तों इक्विपमेंट बूट रिपेयर यानी कि ईबीआर, फिर इसका नाम कर दिया गया इक्विपमेंट रिपेयर और इसका नाम अभी फिर से हाल ही में पिछले साल 2019 में बदल कर कर दिया गया है सपोर्ट स्टाफ। ठीक है, तो अगर आप टेंथ पास हैं तो आप इन ट्रेड्स में जा सकते हैं और आपके लिए इस भर्ती में शामिल होने के लिए साढ़े सत्रह साल से तेईस साल तक आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी जो है वो डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। उसके बाद में जो दोस्तों आपकी हाइट है वो 170 सेंटीमीटर, वेट आपका 50 केजी और चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर होना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी टेंथ पास होनी चाहिए और टेंथ में आपके किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में भी 33% मार्क्स से कम नहीं होनी चाहिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि कल मैंने आपको पहली बार बताया था कि मैं इंडियन एयरफोर्स में क्लर्क हूं और पिछले 10 साल से भारतीय वायुसेना में सेवा कर रहा हूं। लेकिन कुछ लोगों के दोस्तों यहाँ पर गलत कमेंट्स भी आए हैं। कुछ लोग बोल रहे हैं कि आप झूठ बोल रहे हो, ऐसा नहीं है। तो दोस्तों मैं उन लोगों के लिए बता देना चाहता हूँ कि मैं आपसे झूठ क्यों बोलूँगा। ठीक है, अगर आपको सबूत ही चाहिए तो मैं आपको सबूत भी दे दूंगा। आप वीडियो के नीचे कमेंट करिए अपना व्हाट्सअप नंबर, मैं आपके लिए अपना वीडियो कॉल करके आपको ड्रेस पहनकर आपके लिए अपने जो है वो चेहरा भी दिखा दूंगा। ठीक है, अब इससे ज़्यादा तो मैं सबूत नहीं दे सकता, मैं अपना फ़ोटो नहीं डाल सकता कहीं पर, ना ही मैं अपनी वीडियो कहीं डाल सकता हूँ ड्रेस में। लेकिन अगर आपको विश्वास नहीं है तो आपको विश्वास दिलाने के लिए मुझे ये काम करना पड़ेगा कि मैं आपसे वीडियो कॉल करके आपको बिल्कुल अपना साक्षात फ़ोटो दिखा दूंगा, जिससे आपको ये विश्वास हो जाए कि हाँ भाई ये एयरफोर्स में है। ठीक है, तो ऐसे बैड कमेंट ना करिए, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, मैं एयरफोर्स में ही हूँ। अगर आपके लिए कुछ डाउट है तो आप मुझसे वीडियो कॉल करके मुझसे बात भी कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर सोल्जर ट्रेड्समैन 8th पास की भर्ती जो है उसके लिए आपको एक ट्रेड में भर्ती देखने को मिलेगी हाउस कीपर के लिए। इस भर्ती में शामिल होने को आपके लिए साढ़े सत्रह साल से तेईस साल आपकी एज लिमिट होनी ज़रूरी है। उसके बाद में आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होनी चाहिए। हाइट आपकी 170 सेंटीमीटर, वेट 50 केजी और चेस्ट जो है आपका 77 सेंटीमीटर होना चाहिए। आपने ये ब्रैकेट में लिखा हुआ देखा होगा, इसका मतलब क्या होता है शायद आपको नहीं पता होगा, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। वैसे जिन्होंने एक बार भी आर्मी में भर्ती देखी है उनके लिए इसके बारे में पता होगा। तो दोस्तों इसका जो मतलब है वो ये है कि जो आपकी हाइट मतलब चेस्ट आपका वो नॉर्मल जब आप खड़े हैं तो आपका 77 सेंटीमीटर होना चाहिए मिनिमम। और जब आपको उसमें एक्सपेंशन मतलब आपको उसमें सांस या फिर फुलाने के लिए बोला जाता है तो उसको 5 सेंटीमीटर फूलना ज़रूरी है। ठीक है, उसके बाद में क्लास एट सिंपल पास होना चाहिए, मतलब अगर आप आठवीं क्लास पास हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। लेकिन इसकी भी एक छोटी सी शर्त है कि आपको टेंथ सॉरी एट क्लास में थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो ये तो होगी दोस्तों भर्ती के बारे में डिटेल। उसके बाद में हम आपको फिजिकल के बारे में भी बता देना चाहते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पर आप सभी को पता है कि इंडियन आर्मी में 1.6 किलोमीटर की रन होती है और इसके लिए दो ग्रुप दिए जाते हैं। फर्स्ट ग्रुप होता है दोस्तों पाँच मिनट तीस सेकंड तक, अगर आप अपनी भर्ती सोलह सौ मीटर की जो रेस है उसको पाँच मिनट तीस सेकंड तक पार कर लेते हैं तो आपके लिए दोस्तों फर्स्ट ग्रुप में डाल दिया जाता है, जिसके लिए आपको मार्क्स मिलते हैं सिक्सटी मार्क्स, ठीक है। ये फुल मार्क्स होते हैं। आर्मी में जो रनिंग के मार्क्स होते हैं वो केवल सिक्सटी मार्क्स ही होते हैं। उसके बाद में ग्रुप सेकंड आता है। ग्रुप सेकंड में अगर आप दोस्तों पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड तक अगर आप अपने रेस के लिए कंप्लीट करते हैं तो आपको मिलते हैं फोर्टी एट मार्क्स, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों पुलअप्स की बात करते हैं तो अगर आप दस पुलअप्स लगाएंगे तो आपको चालीस मार्क्स, नौ पुलअप्स लगाएंगे तो आपको तैंतीस मार्क्स, आठ पुलअप्स लगाएंगे तो आपको सत्ताईस मार्क्स, सात पुलअप्स लगाएंगे तो आपको इक्कीस मार्क्स और छः पुलअप्स लगाएंगे तो आपको सिक्सटीन मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। ये हो गया आपके फिजिकल के बारे में। और अभी हम चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर चल के कि अब जो भर्ती है वो कहाँ पर निकली है और कब से इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू होने वाले हैं और ये भर्ती कब होगी। आपको पूरी जानकारी बिल्कुल देने वाले हैं, स्टेप टू स्टेप वीडियो में बने रहिए, बस एक मिनट और लगेगा आपको पूरी बात बताने में। तो आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस हिसार हरियाणा, ये भर्ती भी दोस्तों जो है वो हरियाणा के लिए है। तो ये जो ए आर ओ हिसार है उसने ये भर्ती निकाली हुई है। Army recruitment rally for soldier tradesman category at Rao Tularam stadium Rewari from दो अक्टूबर 2020 से बारह अक्टूबर 2020, ठीक है। ये जो दोस्तों वीडियो है मैंने कल भी डाली थी यहाँ पर, लेकिन इसमें दोस्तों जो डिस्ट्रिक्ट्स थी उसमें चेंज है। कल की जो डिस्ट्रिक्ट थी वो अलग डिस्ट्रिक्ट्स थी, आज की जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो अलग डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ठीक है। अभी आप ये देख के कंफ्यूज ना होइएगा क्योंकि वो जो भर्ती थी वो ए आर ओ अम्बाला की थी और ये जो भर्ती है ये ए आर ओ हिसार ने निकाली है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो भर्ती का प्लेस है वो सेम है, राव तुलाराम स्टेडियम रेवाड़ी, ठीक है। तो ये जो भर्ती होनी है दोनों को राव तुलाराम स्टेडियम रेवाड़ी में ही होना है, लेकिन यहाँ पर जो भर्ती कंडक्टिंग ए आर ओ हैं वो अलग हैं और यहाँ पर जिन डिस्ट्रिक्ट्स के लिए भर्ती है वो भी अलग है। तो यहाँ पर दोस्तों कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के लिए भर्ती है वो आपको बता दें, हिसार, जींद, फतेहाबाद, सिरसा। अगर आप इन डिस्ट्रिक्ट्स के रहने वाले हैं हरियाणा के तो आपके लिए ये भर्ती है और आप इस भर्ती में दो अक्टूबर दो हज़ार सॉरी दो दिसंबर दो हज़ार बीस से बारह दिसंबर दो हज़ार बीस के बीच में शामिल हो सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद में आपकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन है वो तीन अक्टूबर 2020 से 16 नवंबर 2020 के बीच में स्टार्ट हो जाएंगे और 17 नवंबर के बाद में आपके जो है वो ऑनलाइन आपकी ईमेल आईडी पे एडमिट कार्ड आने शुरू हो जाएंगे। तो ये थी दोस्तों आज की भर्ती। एक बार मैं आपको इसके बारे में और बता देना चाहता हूँ कि इसके जो भर्ती है वो 2 अक्टूबर 2020 से 12 दिसंबर 2020 के बीच में होगी। तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी आपके लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब करें और अपने इस फौजी भाई के लिए सपोर्ट जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल।